हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे संस्कृत में वर्णमाला। पहला हमारा वर्ण। भाषा की सबसे भाषा की सबसे छोटी इकाई छोटी इकाई भाषा की सबसे छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं। या फिर हम दूसरे शब्दों में कहें तो या फिर हम दूसरे शब्दों में कहें तो वह छोटी से छोटी वह छोटी से छोटी इकाई इकाई जिसके जिसके और टुकड़े न किए जा सके, उसे भी हम वर्ण कहते हैं। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई को हम वर्ण कहते हैं। या फिर दूसरे शब्दों में कहें तो वह छोटी से छोटी इकाई जिसके और टुकड़े ना किए जा सके उसे भी हम वर्ण कहते हैं। दूसरा है शब्द। शब्द वर्णों से मिलकर वर्णों से मिलकर शब्द बनते हैं। वर्णों से मिलकर शब्द बनते हैं। जैसे अ जो कि एक वर्ण है, ज ये भी वर्ण है, य ये भी वर्ण है। ये तीनों वर्ण इसलिए हुए क्योंकि इनके और टुकड़े नहीं किए जा सकते। अब इन तीनों वर्णों से मिलकर एक शब्द बनता है जो कि है अजय। तो ये हमारा शब्द हुआ। अगला है वाक्य। वाक्य शब्दों से मिलकर वाक्य बनता है। शब्दों से मिलकर वाक्य बनता है। शब्दों से मिलकर एक वाक्य बनता है। जैसे जैसे अजय जो कि एक शब्द है, अच्छा जो कि ये भी एक शब्द है, लड़का जो कि ये भी एक वर्णों से मिलकर शब्द बना है है। अजय एक अच्छा अच्छा लड़का है जो कि एक वाक्य बन गया। तो ये हुआ हमारा संस्कृत वर्णमाला। धन्यवाद।